साथियों कोची मैंगलूरू पाइपलाइन इस बात का बहुत बड़ा उधारण है कि विकास को प्रात्विक्ता देते हुए सभी मिलकर काम करें तो कोई भी लक्ष असंभव नहीं ये प्रोजेक्ट से जुड़े लोग जानते हैं कि इंजिनिरिंग के लिहाद से इसे पूरा करना कितना मुश्किल था प्रोजेक्ट में कई दिक्कते भी आई लेकिन हमारे स्रमीकों हमारे इंजिनियरों हमारे किसानों और राज्य सरकारों के सहयोग से ये पाइपलाइन पूरी हुई कि कहने को ये सिर्फ एक पाइपलाइन है लेकिन दोनों राज्यों के विकास को गती देने में इसकी बहुत बड़ी भूमिका होने वाली है क्यों आज देज गैस बेज एकोनोमी पर इतना बल दे रहा है क्यों वन नेशन वन गैस ग्रीट पर इतनी तेजी से काम हो रहा है क्यों आत्मनिर भर भारत के लिए गैस बेज एकोनोमी का तेजी से विस्तार बहुत जरूरी है वो सिर्फ इस एक पाइपलाइन के फायदों से समझा जाएगा पहला यह पाइपलाइन दोनों राज्जों में लाखों लोगों के लिए ईज आफ लिविंग बढ़ाएगी दूसरा यह पाइपलाइन दोनों ही राज्जों के गरीब मद्यमवर्ग और उद्दमियों का खर्च कम करेगी तीसरा यह पाइपलाइन अनेक शहरों में सीटी गैस डिस्टिपिशन सिस्टीम उसका एक माध्यम बनेगी चौथा यह पाइपलाइन अनेक शहरों में सी एनजी आधारे ट्रांस्पोर्ट सिस्टीम को डेवलप करने का आधार बनेगी पांचवा ये पाइप्लाइंग मैंगलोर केमिकल और फर्टिलाइजर प्लांट को उर्जा देगी कम खर्च में खाद बनाने में मदद करेगी किसान को मदद होगी छठा ये पाइप्लाइंग मैंगलोर रिफाइनरी और पेट्रो केमिकल को उर्जा देगी उन्हें स्वच इंदन देगी साथवा ये पाइप्लाइंग दोनों ही राज्यों में प्रदूशन कम करने में बड़ी भूमिका निभाएगी आठवा प्रदूशन कम होने का सीधा असर होगा परियावरन पर जितनी कार्बन डाइउट्राइड का एमिशन इससे कम होगा वो लाखो पैड लगाने के बाद भी पाद ही हासिल हो सकता है साथियों नवा लाप ये कि परियावरन बहतर होने से लोगों की सहेद भी अच्छी रहेगी बिमारी पर होने वाला उनका खर्च भी कम होगा दस्वा जब प्रदूशन कम होगा हवा साप सुत्री होगी शहर में गैस आधारित विवस्ताएं होगी तो और ज़्यादा टूरिस्ट आएंगे टूरिजम सेक्टर को भी इसका लाप होगा और सात्यों इस पाइपलाइन के दो और लाब है जिनकी चर्चा बहुत जरूरी है इस पाइपलाइन के निर्मान के दोरान बारा लाख मेंडेज का रोजगार जनरेट हुआ है पाइपलाइन के शुरू होने के बाद भी रोजगार और स्वरोजगार का एक नया एकोसिस्टिम केरला और करनाटका में बहुत तेजी से विख्षित होगा फर्ट्रिलाजर उद्योग हो पैट्रो केमिकल उद्योग हो बिजली उद्योग हो हर उद्योग इससे लाब लेगा और रोजगार के आउसर बनेंगे साथ क्यों इस पैपलाइन का एक और बड़ा लाब पूरे देश को होगा जब यह पैपलाइन पूरी शमता से काम करना शुरू कर देगी तो देश की हजारों करोड की विदेशी मुद्रा खर्च यह खर्च बच जाएगा भारत कोग 21 के लक्षों को लेकर जिस गंभीता से काम कर रहा है यह प्रयास हमें उसमें भी मदद करेंगे